और अब बात गुजरात में चल रहे इंटरनेशनल kite फेस्टिवल की, क्योंकि मंगलवार को दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी पर इंटरनेशनल kite फेस्टिवल का आयोजन किया गया। मकर संक्रांति करीब ही है और गुजरात में तो पतंगबाजी के फेस्ट भी चल रहे हैं। अहमदाबाद, वडोदरा जैसे शहरों में भी काइट फेस्टिवल का रंग खूब जम रहा है।
गुजरात के केवडिया में अद्भुत नजारा था। दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई नापने की कोशिश कर रही थी और रंग बिरंगी पतंगे आसमान की बुलंदियों पर ऊपर नीचे गोते खाती। इंटरनेशनल kite फेस्टिवल अपने पूरे रंग में जब नर्मदा जिले के केवडिया में पहुंचा तो नजारा ऐसा ही था। यहाँ अठारह से ज्यादा देशों के पतंगबाजों ने अपनी अपनी पतंगें उड़ाई। दरअसल दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी गुजरात ही नहीं भारत का सबसे बड़ा उभरता हुआ टूरिस्ट प्लेस है, तो काइट फेस्टिवल की अहमियत और बढ़ जाती है। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी पर स्वीडन से लेकर कोलंबिया, नीदरलैंड, अर्जेंटीना जैसे अठारह देशों के पतंगबाज आए थे। पतंगे भी एक से बढ़कर एक, अलग अलग रंग और रूप आकार की थी। इसे देखने के लिए दर्शक भी भारी संख्या में पहुंचे।
आसमान के कैनवस पर ये पतंगबाजों की कलाकारी है। गुजरात के वडोदरा में काइट फेस्टिवल का रंग जमा है। पतंगों के जरिए आसमान छूने का आनंद मनाया जा रहा है। यहाँ पतंग को ढील देने वाले विदेशी हैं और पतंग की चरखी थामने वाले भी विदेशी। और तो और पतंगों की रंगत भी विदेशी है। लेकिन काइट फेस्टिवल का यहाँ का मिजाज शुद्ध गुजराती है।
Kite festival very interesting because a lot of people, uh, a lot of countries in this festival. Um, a lot of uh, festival, uh, little, local, but uh, festival uh, in Gujarat, uh, it's very biggest.
जाहिर है मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर कुछ दिनों तक आसमान ऐसे ही खूबसूरत पतंगों से सजने वाला है। गुजरात में इस बार पतंग की तरह पतंग के कारोबार के भी आसमान छूने की उम्मीद की जा रही है।